हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी EXAM HELPER में। तो दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी जो है निकल कर आ रही है। आपका जो मोस्ट अवेटेड एग्जाम था SBI PO notification 2021 का जो है आउट हो चुका है। बिल्कुल ऑफिशियल न्यूज़ है, मैं अभी आपको जो है इसका notification दिखाने वाला हूँ। फुल डिटेल वीडियो रहने वाला है जिसमें आपको fees, age, salary, qualification, syllabus, exam pattern क्या रहेगा, vacancy कितनी है, ठीक है। एग्जाम डेट जो है इसकी नवंबर 2021 है, यानी कि अगले ही मंथ आपका जो है एग्जाम होने वाला है। सैलरी आपको मालूम है साठ हज़ार से भी ज़्यादा इसकी सैलरी होती है, बहुत ही ज़्यादा रेपुटेटेड vacancy है ये, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम notification दिखा देते हैं आपको। तो फ्रेंड्स आपको notification दिख रहा होगा, ये ऑफिशियल नोटिस है बिल्कुल। देखिए state bank of india, मैंने उसकी वेबसाइट से लिया है, आप भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए ऑनलाइन जो आपके एप्लीकेशन फिल किए जाने हैं वो पाँच अक्टूबर यानी कि कल की डेट से आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, जो कि पच्चीस अक्टूबर तक चलेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए आप यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट जो डेट्स हैं वो बता देता हूँ, ठीक है। देखिए आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन के हैं वो पाँच से पच्चीस अक्टूबर है। इसके बाद जो ऑनलाइन प्रीलिमिनरी का कॉल लेटर आएगा वो पहले और दूसरे वीक में आएगा, नवंबर के, नवंबर और दिसंबर के लास्ट में जो है आपका एग्ज़ाम होने वाला है। नवंबर के लास्ट या दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसका रिजल्ट दिसंबर में ही आ जाएगा। इसके बाद देखिए मेंस एग्ज़ाम कब होने वाला है, सेकंड या थर्ड वीक को आपका इसका लेटर, कॉल लेटर आएगा और दिसंबर के लगभग लास्ट वीक तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा मेंस, ठीक है। और इसका रिजल्ट भी जनवरी में आ जाएगा। फिर इसका इंटरव्यू होना है आपका जो कि फरवरी में होगा, ठीक है। फरवरी के दूसरे या तीसरे वीक में आपका इसका इंटरव्यू होने वाला है, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में हम और भी डिटेल देख लेते हैं। नीचे इसकी vacancy देख लेते हैं कितनी क्या है। तो आपको यहाँ पर देखिए vacancy दिख रही होंगी। टोटल जो है दो हज़ार vacancy है, जिसमें जनरल की आठ सौ दस है, ई डब्ल्यू एस की दो सौ है, पाँच सौ चालीस ओ बी सी की है, डेढ़ सौ एस टी की है, तीन सौ एस सी की है। ये बाकी बैकलॉग को अगर मिलाएं तो दो हज़ार छप्पन टोटल हो रही है vacancy, ठीक है। चलिए हम नीचे और डिटेल देख लेते हैं। देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो क्या मांगा गया है, ठीक है। तो इकतीस बारह दो हज़ार एक इक्कीस तक आपके पास जो है ग्रेजुएशन की कोई भी डिग्री हो तो चलेगी। और those who are in the final year, अगर आप फाइनल ईयर में हैं या सेमेस्टर में हैं of their graduation may also apply provisional subject to the condition that if called for interview, ठीक है। जब आप इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे तो they will have to produce proof of having pass the graduation. जब आपका इंटरव्यू होगा तो उस समय आपको जो है ग्रेजुएशन आपका दिखाना पड़ेगा, जो कि इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस के संदर्भ में रहेगा, ठीक है। ये यहाँ पर इन्होंने कंडीशन दी है, ठीक है। इसके बाद चलिए हम और डिटेल बात कर लेते हैं, ठीक है। आपका एज लिमिट देख लेते हैं क्या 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 मांगी गई है। तो देखिए एज लिमिट देखिए आपको क्या मांगी गई है, एक चार दो हज़ार इक्कीस के संदर्भ में जो है आपकी गणना की जाएगी, जिसमें आपको देखिए मतलब इक्कीस साल से आपको कम का नहीं होना है और तीस साल से आपको ज़्यादा का नहीं होना है, ठीक है। इक्कीस से तीस के बीच में आपकी एज होना चाहिए। शेड्यूल कास्ट को देखिए जो एस सी है या एस टी है उसको पाँच साल का रिलैक्सेशन है, ओ बी सी को तीन का, और बाकी जो पी डब्ल्यू डी वाले हैं आप वो उनका देख लीजिएगा अपना, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ नहीं है इंपॉर्टेंट, ठीक है। मैं बिल्कुल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताऊँगा आपको, कुछ भी फालतू नहीं बताने वाला। चलिए हम अब देख लेते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है आखिरकार। तो देखिए आपका तीन फेज़ होंगे, प्रिलिमिनरी होगा, मेंस होगा, इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका जो है सिलेक्शन होने वाला है। तो देखिए फेज़ वन में क्या होगा, प्रिलिमर आपका प्रीलिम्स होगा, जिसमें आपके तीन सेक्शन रहेंगे। मैं दिखा देता हूँ आपको, पूरा पैटर्न यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए आपका देखिए इंग्लिश पूछा जाएगा, क्वांट पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, तीस क्वेश्चन रहेंगे इंग्लिश के और पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे रीजनिंग और क्वांट के, जिसमें सौ क्वेश्चन रहेंगे, हंड्रेड मार्क्स का रहेगा और टाइम ड्यूरेशन ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट रहेगा। यहाँ पर कोई भी आपको मिनिमम कट ऑफ नहीं लाना है, आपका जो सिलेक्शन होगा वो ओवरऑल कट ऑफ पर होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए फेज़ टू आएगा, जो कि आपका मेंस एग्जाम होगा। देखिए फेज़ वन में कितने बच्चे पास किए जाएंगे, टेन टाइम्स जो है बच्चे पास किए जाएंगे, यानी कि बीस हज़ार जो है बच्चे यहाँ पर जो है पास किए जाने हैं, दो हज़ार के टेन गुना, ठीक है। इसके बाद फेज़ टू होगा, जो कि आपका मेन एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें आपका देखिए ऑब्जेक्टिव होगा दो सौ मार्क्स का और डिस्क्रिप्टिव होगा पचास मार्क्स का, यानी कि टू फिफ्टी मार्क्स का हुआ, जिसके लिए आपको देखिए टोटल थ्री थर्टी मिनट यानी कि तीन घंटे तीस मिनट दिए जाएंगे। तीन घंटे आपका ये वाला पेपर होगा, जिसमें आपका देखिए रीजनिंग और कंप्यूटर रहेगा, पैंतालीस क्वेश्चन साठ मार्क्स के होंगे, ड्यूरेशन साठ मिनट दिया गया है, ठीक है। इसके बाद देखिए सेकंड है डाटा एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन, यानी कि क्वांट, जिसमें पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे, साठ मार्क्स रहेगा और पैंतालीस मिनट रहेगा। इसके बाद जीए रहेगा और बैंकिंग अवेयरनेस चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स पैंतीस मिनट, इंग्लिश लैंग्वेज पैंतीस क्वेश्चन होंगे, चालीस मार्क्स के चालीस मिनट, ठीक है। टोटल वन फिफ्टी फाइव क्वेश्चन होंगे जो कि दो सौ मार्क्स के होंगे और तीन घंटे आपको दिए जाएंगे। यहाँ पर इसके बाद डिस्क्रिप्टिव होगा, जिसमें आपको एक ऐसे और एक लेटर लिखना होगा, इसके आपके पास तीस मिनट होंगे, ठीक है। और ये लेटर और ऐसे का जो नंबर होंगे वो फिफ्टी मार्क्स होने वाले हैं। यहाँ पर देखिए जो भी मेंस एग्जाम में बच्चे पास किए जाएंगे वो थ्री टाइम्स बच्चे पास किए जाएंगे, जो कि इंटरव्यू के लिए कॉल किए जाएंगे, ठीक है। इंटरव्यू देखिए यहाँ पर अगर आप नेगेटिव मार्किंग करते हैं तो आपको वन फोर्थ की जो है नेगेटिव पेनल्टी मिलेगी, ठीक है। इसके बाद फेज थ्री में आपका देखो ग्रुप डिस्कशन होगा, ठीक है। इंटरव्यू होगा तीस मार्क्स का, ग्रुप एक्सरसाइज होने वाली है बीस मार्क्स की, ठीक है। इसके बाद देखिए फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर लिखा गया है कि नंबर वगैरह देख लीजिएगा आप, ठीक है। इसके बाद exam centre all over India मिलते हैं इसके, ठीक है। हम और देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए सैलरी दिया हुआ है, इमोल्यूमेंट्स, तो देखिए इकतालीस हज़ार नौ सौ साठ यानी कि बयालीस हज़ार तो आपकी बेसिक है, पर ये जब आपकी फाइनल जो हाथ में आती है वो सिक्सटी के के प्लस पहुंचती है ये सैलरी, बिल्कुल फाइनल बन के, ठीक है। और उसके बाद तो फिर बढ़ती जाती है, बहुत सैलरी तो बहुत ज़्यादा है यार, ठीक है। इसके बाद देखिए एप्लीकेशन फ़ीस क्या रखी गई है, तो जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सेवन फिफ्टी फ़ीस रखी गई है, बाकी एस सी एस टी के लिए कुछ भी फीस नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद pre exam training S C S T वालों का होता है ये, ठीक है। हाउ टू अप्लाई करने के लिए यहाँ पर डिटेल्स दी गई है, आप देख लीजिएगा। और भी मैं कुछ बता देता हूँ अगर इंपॉर्टेंट होगा तो।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ भी जो है इंपॉर्टेंट नहीं बचा है, सब हो गया। बट देखिए ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब आप आपका प्री एग्जाम होगा तो वहाँ पर आपका जो प्रीलिम का कॉल लेटर है, यानी कि जो एडमिट कार्ड है वो कलेक्ट नहीं किया जाएगा, जैसे कि आई में हुआ था अभी आरआरबी में, तो आपको दोबारा वापस दे दिया जाएगा और वो आपको कब मेंस जब आप देने जाएंगे तब वहाँ पर आपको सबमिट करना होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। SBI से जुड़ी किसी भी अन्य या किसी भी अगर बैंकिंग एग्जाम से जुड़ी खबर पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपका I B P S R R B clerk mains का एग्ज़ाम है तो उसके लिए हम कंप्यूटर की सीरीज़ और जीए की सीरीज़ चला रहे हैं, तो उसके लिए हम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।